हेलो दोस्तो, स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल लर्निंग टाइटल्स पर तो दोस्तो, आज हम अलजब्रिक एक्स्प्रेशन का सब्ट्रेक्ट किस तरह किया जाता है, वो सीखेंगे तो देखिए, यह हमारा प्रेशन 6R²-4P²-5Q²-5Q²-5R²-4Q²-3P² दोस्तो, सबसे पहले हमें एक चीज़ का ध्यान देना है, इसमें लिखा हुआ है फ्रॉम, फ्रॉम से बहुत से लोग कन्फ्यूज हो जाते हैं कि इसमें से इसे करना है, इसमें से इसे करना है, क्या करना है तो from का आप सीधा सा मतलब निकालिए second वाले में से पहले वाले को करना है बस इतना ही होता है from का मतलब ऐसी situation में तो देखें इस में से इस number को minus करना है तो हम पहले कौन सा लेते हैं ये second वाला 5R square minus 4Q square plus 3P square दोस्तों ऐसा करने से बहुत बड़ा फर्क पड़ता है अगर आप पहले इसे ले लेंगे तो आपका पूरा सवाल गलत हो जाएगा तो देखें हमने पहले इसे ले लिया अब हमें minus करना है अब यह वाला जो number है इसे हमें bracket में लेना पड़ेगा अब दोस्तों एक बात गौर करने वाली है कि पहले तो हमें इसे उतार लेना है पूरी तरीके से same to same 3P square अब देखें अगर कभी वी ऐसी situation हो जिसमें bracket के बहर minus का sign हो तो अंदर के सारे sign change हो जाते है देखें minus है बहर का sign तो अंदर यहाँ plus था तो यह हो जाएगा minus में 6R square और यह हो जाएगा plus में और यह वाला हो जाएगा minus में सारे के सारे sign change करने पड़ते है तो अब हमें क्या करना है अब हमें like terms टूर ने है 5R square माइनस 6R² अब देखिए माइनस 4Q² तो और है कोई Q² हाँ है माइनस 5Q² अब क्या बचा 3P² प्लस 3P² प्लस 4P² हो गया अब हमें इसे सॉल्फ कर देना है माइनस माइनस क्या होता है साइन माइनस वर्काउट प्लस 5, 6, 11 11R² अब देखिए यह वाला भी माइनस माइनस साइन माइनस वर्काउट प्लस 4, 5, 9 Q² प्लस प्लस साइन भी प्लस और होगा भी एड़ डिशन 3 और 4 कितना होता है 7 तो 7P² अब देखिए R², Q², P² यानि हमारा कोई वर्काउट अब नहीं बचा तो इस तरह से हमारा आंसर कंप्लीट हो गया तो दोस्तों इस तरह से किया जाता है सब्ट्रेक्शन आज की वीडियो में इतना ही अगर वीडियो पसंद है तो प्लीज सब्सक्राइब फो नेक्स्ट कुशन थैंक यू प्लीज सब्सक्राइब